नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
विधानसभा घेरने जा रहे पंचायत स्वयंसेवकों को पुलिस ने रोका। पंचायत स्वयंसेवक संघ के बैनर तले राज्य भर के हजारों कर्मचारी शुक्रवार को पांच सूत्री मांगों को लेकर विधानसभा का घेराव करने पहुंचे। मौसीबाड़ी मैदान से विधानसभा की ओर जाने से पहले साई मंदिर गेट के समीप पुलिस ने उन्हें रोक दिया। वहां बड़ी संख्या में महिला पुरुष जवानों को तैनात किया गया था। पंचायत स्वयंसेवक संघ के नेता मनोज यादव ने कहा है कि सरकार हमसे सभी काम करवाती है, लेकिन उसके बदले में सही वेतन नहीं देती। सरकार ने सभी मांगे पूरी करने का वादा किया था, लेकिन चार साल बीत गए, अब तक सिर्फ आश्वासन ही मिल रहा है। पंचायत स्वयंसेवक के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रदीप कुमार ने कहा है कि चुनाव से पहले वादा किया गया था, लेकिन चार साल बाद भी पंचायत स्वयंसेवकों को न मानदेय मिला और न ही अस्थायीकरण हुआ। बीस दिनों से सीएम से वार्तालाप कराने के लिए हम समय मांग रहे, लेकिन हमारी बात नहीं सुनी गई। थक हार कर आज राज्य भर के हजारों पंचायत स्वयंसेवक विधानसभा घेरने पहुंचे हैं। बता दें, दस दिनों में सीएम से वार्ता नहीं कराई गई तो 2024 के चुनाव में वादा खिलाफी करने वाली सरकार को महंगा पड़ेगा। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र, बीजेपी विधायक बोले हेमंत सोरेन इस्तीफा दे। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के पहले दिन शुक्रवार को मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने सदन के बाहर हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर हमला बोला। कहा है कि Jharkhand में अपराधी बेलगाम हो गए हैं, कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं रह गई। विधानसभा से कुछ ही दूरी पर है दलादली, वहां एक युवा नेता की गोली मारकर हत्या कर दी गई। महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं सामने आ रही है, सरकार उन पर लगाम लगाने में नाकाम है। हेमंत सोरेन सरकार को इस्तीफा देकर जनता से माफी मांग लेनी चाहिए। दूसरी तरफ सदन में शोक प्रस्ताव के बाद विधानसभा की कार्यवाही सोमवार को सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। बता दें, विधानसभा के बाहर पोस्टर लेकर बीजेपी विधायकों ने सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया है। Jharkhand में भारी बारिश का अलर्ट। Jharkhand में मानसून एक बार फिर सक्रिय हो रहा है। ऐसे में राज्य के कई जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई। मौसम केंद्र रांची के मुताबिक उनतीस जुलाई से एक अगस्त तक राज्य के कई इलाकों में भारी बारिश का अनुमान है। दरअसल उत्तरी उड़ीसा, गैंगटिक, पश्चिम बंगाल और Jharkhand के आसपास के क्षेत्रों में सर्कुलेशन सर्कुलेशन बन रहा है। इसी का असर राज्य के कई जिलों में दिखेगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक तीन अगस्त तक राज्य भर में गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। वहीं उनतीस जुलाई से एक अगस्त तक राज्य के कई भागों में भारी वर्षा का अनुमान है। इस दौरान गर्जन और वज्रपात की आशंका भी है। शांतिपूर्ण रहा मानसून सत्र का पहला दिन। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र आज से शुरू हो गया है। चार अगस्त तक चलने वाले इस मानसून सत्र के हंगामेदार रहने के पूरे आसार हैं। सत्ता पक्ष जहां मणिपुर हिंसा को लेकर प्रदर्शन करने वाला है, वहीं विपक्ष ने विधि व्यवस्था, रोजगार और सुखाड़ की आशंका के मसले पर हेमंत सोरेन सरकार को घेरने की तैयारी की है। इस सत्र में सरकार खतियान आधारित स्थानीयता विधेयक, आरक्षण विधेयक, मॉब लिंचिंग विधेयक और जैन विश्वविद्यालय विधेयक को दोबारा पेश करने वाली है, जिन्हें राज्यपाल ने आपत्तियों के साथ लौटा दिया था।
अब स्पीकर के संबोधन से सत्र की शुरुआत हुई। उन्होंने कहा कि सदन में सार्थक विचार विमर्श के लिए पक्ष और विपक्ष की भागीदारी जरूरी है। इसी बीच बीजेपी विधायक दल के नेता का चयन नहीं होने से पार्टी ने किसी का नाम नहीं दिया। हेमंत सोरेन सरकार ने विधानसभा में कृत कार्रवाई प्रतिवेदन सदन में रखा है। हत्या से पहले सुभाष मुंडा को आया था कॉल। माकपा नेता सुभाष मुंडा हत्याकांड की जांच में रांची पुलिस की एसआईटी जुटी है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि अब तक की जांच में यह बात सामने आई है कि हत्या के थोड़ी देर पहले किसी ने सुभाष मुंडा को फोन कर पूछा था कि ऑफिस में हो तुम? उन्होंने कहा था हाँ। इसके बाद एक गाड़ी से पांच लोग दलादली चौक के समीप स्थित उनके मार्केट कॉम्प्लेक्स के पास पहुंचे। कॉम्प्लेक्स से सटा एक रास्ते पीछे जाता है। अंदर जाने पर उनके ऑफिस के पहले लोहे का गेट है। उसी गेट से चारों अपराधी अंदर गए। एक अपराधी गेट पर ही खड़ा रहा। वहीं तीन अपराधी ऑफिस के पहले कमरे में वेटिंग रूम में गए। वहां पर एक अपराधी रुक गया। वहीं दो अपराधी ऑफिस के अंदर गए। दोनों अपराधी व सुभाष मुंडा के बीच किसी तीन एकड़ जमीन को लेकर चर्चा हुई। इसी दौरान बिजली चली गई। तभी सामने बैठे अपराधियों ने पिस्टल से सुभाष मुंडा पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। अपराधियों ने सुभाष मुंडा की गर्दन के नीचे छाती व पेट में आठ गोलियां मारी है। घटना के बाद अपराधी वहां से भाग निकले। घटनास्थल के आसपास के सीसीटीवी में अपराधियों की धुंधली तस्वीर नजर आ रही है। Jharkhand के पर्यटन व धार्मिक स्थलों का होगा विकास। Jharkhand के पर्यटन व धार्मिक स्थलों के विकास और खेल स्टेडियम के निर्माण को लेकर सीएम हेमंत सोरेन ने सभी उपायुक्तों को निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि इन परियोजनाओं को जल्द से जल्द पूरी करें। बता दें, रांची के गेतलसूद में चिन्हित भूमि पर रिजॉर्ट बनाने के लिए डीपीआर और आगे की आवश्यक कार्रवाई जल्द पूरी करने का निर्देश दिया गया। वहीं रामगढ़ के उपायुक्त को रजरप्पा में पर्यटकों की सुविधा को लेकर आवश्यक सुविधाओं एवं जरूरतों का आकलन तथा इसके लिए भूमि चिन्हित कर आवश्यक अनापत्ति प्राप्त कर विभाग को प्रस्ताव उपलब्ध कराने को कहा। वहीं चतरा के उपायुक्त को ऐतिहासिक इटखोरी एवं कैलोसरी में पर्यटकों की सुविधा के लिए एवं पश्चिमी सिंहभूम के उपायुक्त को सरंडा, थालकोबाद एवं किरीन बोरू में इको टूरिज्म विकास को लेकर निर्देश दिया गया। इतना ही नहीं, सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि खेल स्टेडियम का भी निर्माण मानकों के अनुरूप हो। कांग्रेस के तीन विधायक हुए निलंबन मुक्त। पश्चिम बंगाल में बंगाल पुलिस के हाथों कैश कांड में पकड़े जाने के बाद निलंबित कांग्रेस के तीन विधायक राजेश कच्छप, नमन बिक्सल कगोड़ी और डॉक्टर इरफान अंसारी को शुक्रवार को कांग्रेस ने निलंबन मुक्त कर दिया है। विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने इसकी घोषणा की। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि तीनों विधायकों को निलंबन मुक्त करने की अनुशंसा की थी, जिस पर आज पार्टी आलाकमान ने तीनों विधायक को निलंबन मुक्त करने का निर्णय लिया है। राजेश ठाकुर ने कहा है कि जिस समय तीनों विधायकों को निलंबित किया गया था उस समय की बात थी, आज जब तीनों को निलंबन मुक्त किया गया है वह आज की बात है। बता दें, निलंबन मुक्त हुए कांग्रेस के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, नमन बिक्सल कोगाड़ी और राजेश कच्छप ने पार्टी आलाकमान की ओर से निलंबन मुक्त करने के लिए धन्यवाद देते हुए कहा कि हम सब निर्दोष थे, अदालत ने भी हमें निर्दोष करार दिया है।
Jharkhand शिक्षा परियोजना के खाते से उन्नीस लाख अस्सी हजार की अवैध निकासी। Jharkhand में सक्रिय साइबर अपराधी रोज नए नए तरीके से लोगों को ठगी का शिकार बना रहे हैं। साइबर अपराधियों की नज़र अब सरकारी विभागों के खाते पर है, जिसका खुलासा Ranchi में हुआ है। बता दें, साइबर अपराधियों ने Jharkhand शिक्षा परियोजना के खाते से क्लोन चेक के माध्यम से उन्नीस लाख अस्सी हजार रुपये की अवैध निकासी की है। Jharkhand शिक्षा परियोजना के खाते से क्लोन चेक के माध्यम से बड़ी रकम की निकासी करने का मामला सामने आया। तथाकथित साइबर अपराधियों ने परियोजना के कार्यालय खाते से उन्नीस लाख अस्सी हजार रुपये गायब कर दिए हैं। इस अवैध निकासी में साइबर अपराधियों का हाथ होने की आशंका जताई जा रही है। वहीं मामले को लेकर Ranchi के धुरवा थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना के खाते से साइबर अपराधियों ने क्लोन चेक के जरिए पैसे की निकासी की है। सुभाष मुंडा हत्याकांड की सीबीआई जांच कराने की मांग। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र शुक्रवार से शुरू हुआ। सदन की कार्यवाही शुरू होने से पहले भारतीय जनता पार्टी के विधायक विधानसभा पोर्टिको में आकर राज्य में गिरती विधि व्यवस्था के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। वहीं राज्य सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे भाजपा विधायक इस दौरान माकपा नेता सुभाष मुंडा हत्या की जांच सीबीआई से कराने की, की है। राज्य में हाल के दिनों में विधि व्यवस्था की लचर स्थिति पर नाराजगी जताते हुए विधायक अमर कुमार बाउरी ने कहा है कि जिस तरह से सुभाष मुंडा की सरेआम गोली मारकर हत्या कर दी गई, इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि राज्य में आम लोग कितने सुरक्षित हैं। उन्होंने अपराधियों के बड़े गैंग के द्वारा जेलों से रैकेट चलाने का आरोप लगाते हुए कहा है कि पुलिस की दबिश पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है, जिस वजह से आज आम लोग असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। मुहर्रम जुलूस को लेकर ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव। राजधानी में शनिवार को निकलने वाले मुहर्रम जुलूस को लेकर एक तरफ जहां सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, वहीं ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। शनिवार को Ranchi के सबसे व्यस्तम मेन रोड में वाहनों का परिचालन बंद रहेगा। वहीं ट्रैफिक रूट को लेकर आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें, Ranchi में मुहर्रम की नौवीं और पहलाम का जुलूस उनतीस जुलाई को निकाला जाएगा। इसको लेकर राजधानी की ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। इसके तहत शनिवार को मेन रोड में सभी प्रकार के वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। वहीं सुबह दस बजे से जुलूस के समापन तक यह व्यवस्था रहेगी। इस संबंध में ट्रैफिक एसपी हारिस बिन जामा ने आदेश जारी किया है। ट्रैफिक एसपी की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि करबला चौक और डोरंडा यूनुस चौक में भी वाहनों का प्रवेश बंद रहेगा। पुलिस को टूल की तरह इस्तेमाल कर रही Hemant सरकार, बाबूलाल मरांडी। Jharkhand बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने विधानसभा के मानसून सत्र के पहले दिन प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर हेमंत सोरेन सरकार पर तीखा हमला बोला। पहले दिन सत्र की समाप्ति के बाद मीडिया से मुखातिब बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सोरेन सरकार पर राज्य के पुलिस को टूल की तरह इस्तेमाल करने का आरोप लगाया। वहीं बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राजनीतिक अदावत के लिए राज्य सरकार पुलिस प्रशासन का टूल की तरह उपयोग कर रही है। नियमों का उल्लंघन कर अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की जा रही है। बुधवार को युवा आदिवासी नेता Subhash Munda हत्याकांड का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा है कि सरकारी और प्रशासनिक अक्षमता के कारण प्रदेश की विधि व्यवस्था ध्वस्त हो गई है।
कोल्हान में हाथियों का आतंक जारी। कोल्हान प्रमंडल क्षेत्र में इन दिनों हाथियों का उत्पात जारी है। सरायकेला खरसावां जिला अंतर्गत चौका स्थित कुरली गांव में हाथियों ने घर को गिरा दिया है। वहीं घर में रखे धान को भी खा गया। दूसरा मामला पश्चिमी सिंहभूम जिले का है, जहां जगन्नाथपुर थाना अंतर्गत मातगुट्टू गांव में जंगली हाथी ने चंदन मोहन कराई के कच्चे मकान को ध्वस्त कर दिया। वहीं पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत बहरागोड़ा की मानुस मुंडिया पंचायत के धानघोरी गांव में हाथियों ने घर की खिड़की तोड़ अंदर रखे एक क्विंटल को खा गया और बर्बाद भी कर दिया। हाथियों के इस उत्पात से पूरे क्षेत्र के लोगों में दहशत फैला हुआ है।